Welcome to Sinha Commerce Classes. क्या आप Bihar school examination board senior secondary class 12 के स्टूडेंट्स हैं और 2024 में जो एग्ज़ाम होने वाला है वो आप देने वाले हैं, तो ये वीडियो आपके लिए है। कुछ स्टूडेंट्स मैसेजेस कर रहे थे कि सर Class-12 का जो एग्ज़ाम होगा बिहार बोर्ड का 2024 में, उसमें कितने नंबर का ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस होगा, कितने नंबर का सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस होगा, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस कितना होगा, कितने मार्क्स का होगा, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस कितना होगा, कितने मार्क्स का होगा, ये क्वेश्चंस कर रहे थे। तो उन्हीं के रिक्वेस्ट पे या ऑर्डर पे मैं वीडियो बना रहा हूँ। और एक बात, चाहे आप कॉमर्स स्ट्रीम के स्टूडेंट्स हो, आर्ट्स स्ट्रीम के स्टूडेंट्स हो या साइंस स्ट्रीम के स्टूडेंट्स हो, सभी में जो आपका मार्किंग स्कीम बिल्कुल क्या है आपका सेम है। तो चाहे आप किसी भी स्ट्रीम को हैं, आप ये वीडियो क्या करेंगे ध्यान से देखेंगे। अगर आप 2024 में बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड का एग्जाम देने वाले हैं तो देखिए सबसे पहले क्या बोलता है मार्किंग स्कीम। इसमें सेक्शन ए है और सेक्शन कौन है आपका बी, यानी दो सेक्शन रहेगा जी, ठीक है। सेक्शन ए में आपका ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस रहेगा। सेक्शन ए में ऑब्जेक्टिव टाइप क्या रहेगा आपका क्वेश्चंस रहेगा, ठीक है जी। और देखिए मैंने तीन कॉलम्स बनाया है, पहला नंबर ऑफ क्वेश्चंस, फिर है टाइप ऑफ क्वेश्चंस, फिर आपका क्वेश्चन इनटू मार्क्स बराबर क्या है आपका टोटल। तो ध्यान से देखिएगा, आपका सेक्शन 1 में ऑब्जेक्टिव टाइप जो क्वेश्चंस रहेगा उसमें टोटल 100 क्वेश्चंस रहेंगे। कितने रहेंगे? 100, 100 क्वेश्चंस रहेगा, मल्टीपल चॉइस बेस्ड वाला, ठीक है जी। तो आपको क्या बोलता है, 1 से लेके 100 क्वेश्चंस रहेंगे। ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस क्या रहेंगे? ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस, मतलब एक क्वेश्चंस रहेगा और उसका जनरली 4 ऑप्शंस होगा, कोई एक ऑप्शन क्या करेंगे आप सही वाला भरेंगे। OMR sheet पे क्या होगा आपको इसका आंसर देना पड़ेगा। तो टोटल 100 क्वेश्चंस रहेगा, तो 100 का 100 क्वेश्चंस आपको नहीं बनाना है, आपको सिर्फ कितना बनाना है, 50 क्वेश्चंस are compulsory. सोचिए 100 क्वेश्चंस में सिर्फ आपको 50 क्वेश्चंस क्या करना है, बनाना है, राइट। और आपका बोलता क्या है, 50 क्वेश्चंस रहेगा और एक क्वेश्चंस कितने का रहेगा, एक नंबर का। तो 50 इंटू 1 कितना हो गया आपका 50 मार्क्स। यानी कि आपका जो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस है वो आपका कितने नंबर का होगा, 50 नंबर का, 50 नंबर का। I hope बातों को समझ गए होंगे। कुछ स्टूडेंट्स क्या करते हैं, जैसे 100 क्वेश्चंस हैं तो मान लेते हैं उनको 60 क्वेश्चंस आता है, 65 क्वेश्चन आता है, 70 क्वेश्चंस आता है, तो क्या करते हैं 65-70 क्वेश्चंस क्या करते हैं बना देते हैं। उनको लगता है 70 क्वेश्चंस बनाएंगे तो मेरा क्या होगा, वाहवाही होगा, एग्जामिनर जो कॉपी चेक करेगा बहुत ज़्यादा खुश हो जाएगा। ऐसा नहीं है, आप 1 से 50 क्वेश्चन ही क्या करेंगे बनाएंगे, यानी 50 क्वेश्चन। ऐसे क्वेश्चन 1 वाला आता है तो 1, फिर 3 आया तो 3, 7 आया तो 7, जो भी आपको आएगा नंबरिंग में क्या करेंगे बनाते चले जाएंगे। तो 85 बनाएंगे, क्योंकि OMR sheet के द्वारा जो क्वेश्चंस का आंसर चेक किया जाएगा, शुरुआती 50, शुरुआती 50 क्वेश्चन जो आपने सॉल्व किया वही चेक किया जाएगा। अगर उससे ज़्यादा बना देंगे वो क्या यूजलेस है, उसका कोई भी काम नहीं है। तो अगर आप 60, 65, 70, 80 क्वेश्चंस बना के आते हैं कोई मतलब नहीं है, शुरुआती 1 से लेकर 50 क्वेश्चन ही आपका चेक किया जाएगा। तो आप समझ गए होंगे टोटल ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस कितना रहेगा 100, जिसमें आपको बनाना कितना है 50, 50 क्वेश्चन एक नंबर का रहेगा, टोटल कितना हो गया 50 मार्क्स। आप समझ गए होंगे ये वाला। अब देखिए इसमें जो नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितना हो गया टोटल 100, बनाना कितना है 50, ठीक है। अब देखिए सेक्शन बी में आपका सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस है, सब आपका क्या बोलता है सेक्शन बी में सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस है। तो नंबर ऑफ क्वेश्चंस, अब इसको ध्यान से देखिएगा, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस कितना होगा कितने नंबर्स का, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस कितना होगा कितने नंबर्स का, सब बताऊंगा। तो सबसे पहले नंबर ऑफ क्वेश्चन 1 से लेकर 30 क्वेश्चंस रहेगा, मतलब 30 क्वेश्चंस रहेंगे किसमें, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस में। शॉर्ट आंसर टाइप जो क्वेश्चंस होगा उसमें टोटल क्वेश्चंस कितना होगा आपका 30, लेकिन 30 नहीं बनाना है आपको, कितना बनाना है 15। 15 क्वेश्चंस are compulsory, यानी 30 में मात्र कितना बनाना है 15, जो आराम से क्या करते हैं स्टूडेंट्स लोग क्या करते हैं बना देते हैं। तो 30 क्वेश्चंस रहेगा शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस, जिसमें आपको बनाना कितना है सिर्फ 15, ठीक है। और देखिए बोलता है 15 क्वेश्चन है और एक क्वेश्चन कितने नंबर का रहेगा आपका 2 नंबर का, मतलब शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन जो है एक क्वेश्चन कितने नंबर का रहेगा 2 नंबर का। तो 15 क्वेश्चन बनाना है, 15 गुना 2 कितना हो गया 30, यानी 30 नंबर का आपका शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस रहेगा, ठीक है जी। उसके बाद क्या बोलता है 31 से 38, 31 से 38 मतलब टोटल कितना हो गया लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस, 31 से 38 कितना हो गया 8 क्वेश्चन, कितना हो गया 8 क्वेश्चंस। तो लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन जो रहेगा वो आपका कितना देगा 8, और और करके देगा तो 8 है। 8 में आपको 8 नहीं बनाना है, सिर्फ कितना बनाना है 4, 4 क्वेश्चंस are compulsory, बस 8 क्वेश्चंस रहेगा लॉन्ग वाला, लेकिन आपको बनाना कितना है सिर्फ 4। तो पूरा ऑप्शन है जी, 100 में आप 50 बनाइए, 30 में 15 बनाइए, 8 में 4 बनाइए, एकदम 50-50 क्या है आपका दिया हुआ है, तो ज़्यादा मार्क्स आप उठा सकते हैं। और देखिए नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितना बनाना है 4, और लॉन्ग वाला जो है एक क्वेश्चंस कितने नंबर का रहेगा 5 नंबर का, तो 4 गुना 5 कितना हो गया 20 मार्क्स, यानी आपका 30 20 कितना हो गया 50, यानी कि सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन जो है वो 50 नंबर का रहेगा और ऑब्जेक्टिव टाइप जो क्वेश्चन है वो 50 नंबर, तो 50 50 कितना हो जाएगा आपका 100 नंबर। I hope ये सब आप मार्किंग स्कीम को समझ चुके हैं। तो अगर आप कॉमर्स के स्टूडेंट्स हैं, कॉमर्स स्ट्रीम के स्टूडेंट्स हैं, तो आपका कौन कौन सब्जेक्ट हो सकता है, अकाउंटेंसी हो सकता है, बिजनेस स्टडीज हो सकता है, इकोनॉमिक्स हो सकता है, एंटरप्रेन्योरशिप हो सकता है, कॉमर्स का ये मेन सब्जेक्ट है, तो सभी में मार्किंग क्या रहेगा यही रहेगा। हाँ, अगर आप साइंस के स्टूडेंट्स हैं, आर्ट्स के स्टूडेंट्स हैं तो मार्किंग उसमें भी क्या होगा, जो मेन सब्जेक्ट होगा साइंस का, आर्ट्स का, उस सब में क्या होगा, सेमी मार्किंग स्कीम है, कोई अंतर आपका नहीं है। हाँ, अगर आप कॉमर्स के स्टूडेंट्स हैं, 2024 में एग्जाम देने वाले हैं, तो मेरे चैनल को एकदम सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन हिट कर कॉल कर दीजिएगा। इससे क्या होगा, कोई भी वीडियोस मैं अपलोड करूंगा उसका सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। और मेरे चैनल पे Class-12 का पूरा प्लेलिस्ट बना हुआ है, अकाउंटेंसी का, बिजनेस स्टडीज़ का, इकोनॉमिक्स का भी बहुत जल्द बनाएंगे। तो सारा आपका चैप्टर का डॉक्टर SK Singh के बुक से सारा क्वेश्चन सॉल्यूशंस मैंने क्या किया है, सॉल्व कर दिया है। बिजनेस स्टडीज RK Singla का, बस मेरे चैनल पे जाके प्लेलिस्ट क्या करेंगे आप चेक कर लेंगे, राइट। तो कॉमर्स वाले के लिए मेरा चैनल क्या है, बहुत ज़्यादा क्या है, हेल्पफुल है। तो आपको क्या करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। तो I hope ये सारी बातें आपको अच्छी लगी होगी। आप पहले क्या करें, इसका स्क्रीनशॉट ले लें। I hope आपने क्या किया होगा, इसका स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। अब जो कॉमर्स वाले स्टूडेंट्स है, कॉमर्स स्ट्रीम वाले स्टूडेंट्स है और 2024 में जिनको एग्जाम देना है, उनके लिए मैं बहुत जल्द धीरे धीरे बहुत सारा वीडियोस अपलोड करते चला जाऊंगा। इसलिए मैंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। तो आज का वीडियो, आज का क्लास यहीं करते हैं। Thank you.